हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Badal education guru पर। आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। तो आज बात करेंगे डाइजेस्टिव सिस्टम के टॉपिक पर, pancreatitis. Pancreatitis एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है एग्जाम की दृष्टि से। यहाँ पे एग्जाम में सोलह नंबर का एक मार्क्स क्वेश्चन पूछा जाता है। चलो बात करते हैं pancreatitis. Pancreatitis क्या होता है जी? Inflammation होता है किसका? Pancreas का। किसका? Pancreas का। ठीक है, इससे नाम देखो, हम बात करते हैं pancreas. Pancreatic क्या होता है? पैनक्रियाटिक डक्ट। जो पैनक्रियाटिक डक्ट होती है उसमें क्या हो जाता है? Inflammation. क्या हो जाता है? Inflammation. ठीक है, तो फर्स्ट बात करते हैं इसकी डेफिनेशन की। क्या डेफिनेशन की? Pancreatic is the inflammation of the pancreas. जो pancreatitis होता है वो क्या होता है? Inflammation of the pancreas. ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं the pancreas gland situated behind the stomach. जो pancreas ग्लैंड होती है वो स्टमक के कहाँ पे स्थित होती है? पीछे की तरफ। कहाँ पे होती है? पीछे की तरफ। ठीक है, it is responsible for the release the hormone glucagon and insulin. और जो पैनक्रियाटिक, पैनक्रियाटिक ग्लैंड होती है वह ग्लूकागोन एंड इंसुलिन जो हार्मोन होते हैं उसके सीक्रेशन के लिए क्या होती है? रेस्पॉन्सिबल होती है, as well as digestive enzymes. और इसके साथ साथ जो डाइजेस्टिव एंजाइम होते हैं उनके भी सीक्रेशन के लिए भी क्या होती है? जिम्मेदार। ठीक है, that helpful digest and absorb food. और जो पैनक्रियाटिक ग्लैंड होती है, पैनक्रियाटिक ग्लैंड होती है वो किसके लिए हेल्पफुल होती है? Digest and absorb of food. ठीक है, तो हम बात करते हैं pancreatitis कितने प्रकार होता है, इसके टाइप्स पढ़ेंगे। There are, there are mainly classified into two types. यहाँ पर जो pancreatitis होता है इसको मुख्य रूप से दो भागों में क्लासीफाइड किया हुआ है। फर्स्ट तो है acute pancreatitis और दूसरा है chronic pancreatitis. हम स्टार्ट करते हैं फर्स्ट में acute pancreatitis. It is most common, it is most common type of pancreatitis. यह मोस्ट कॉमन टाइप का pancreatitis है which can be inflammation of pancreas. इसके अंतर्गत जो inflammation होता है वह कहाँ पर होता है? Pancreas के अंतर्गत। That can occur, that can occur suddenly and usually resolve in the few days. और जो यह inflammation होता है ये सडनली हमें दिखाई देता है और कुछ ही दिनों बाद क्या हो जाता है? ठीक हो जाता है या फिर रिसॉल्व हो जाता है। ठीक है, अब हम बात करते हैं chronic pancreatitis.
जो chronic pancreatitis होता है it is second most common type of pancreatitis. यह है सेकंड मोस्ट कॉमन टाइप होता है pancreatitis का। It is a long lasting inflammation, और यह इन्फ्लामेशन क्या है, लॉन्ग लास्टिंग मतलब लंबे समय तक चलने वाला इन्फ्लामेशन है, ठीक है। It is most occur, it is most occur happen after an episode of acute pancreatitis. ये हमें तब दिखाई देता है जब एन जो acute pancreatitis होता है उसका एपिसोड बार बार क्या हो रहा है, रिपीट हो रहा है, तो कौन सी कंडीशन दिखाई देगी हमको, pancreatitis. कौन सा pancreatitis, chronic pancreatitis. और जो chronic pancreatitis होता है अगर इसका treatment, क्या treatment समय से मतलब टाइम पे नहीं किया गया तो यह एक लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन भी बन सकती है, ठीक है। अब बात करते हैं इटोलॉजी फैक्टर या फिर कॉजेज, मतलब कौन-कौन से कॉजेज हैं जिसकी वजह से बॉडी के अंदर pancreatitis की कंडीशन दिखाई देती है। फर्स्ट बात करते हैं क्या, अल्कोहलिज्म। जो पर्सन ज़्यादा अल्कोहल का कंज्यूम करता है वो भी किससे ग्रसित हो जाता है, pancreatitis से। हाइपर लिपिडीमिया मतलब जब बॉडी फ्लूइड के अंदर या फिर बॉडी के अंदर लिपिड की मात्रा क्या हो जाती है, अधिक बढ़ जाती है, तो क्या होगा, pancreatitis की कंडीशन भी दिखाई देगी। हाइपर कैल्शियमिया मतलब जब बॉडी के अंदर कैल्शियम की मात्रा क्या हो जाएगी, अधिक हो जाएगी या फिर इंक्रीज हो जाएगी, तो उस कंडीशन में क्या होगा, pancreatitis. अब एक बात एक है बाइलरी ट्रैक्ट डिजीज। क्या है, बाइलरी ट्रैक्ट डिजीज। इसमें क्या होता है, जो अपना बाइली डक्ट होती है, क्या होती है, बाइलरी डक्ट, उसमें क्या हो जाता है, स्टोन क्या हो जाता है, फॉर्मेशन हो जाता है। क्या हो जाता है, फॉर्मेशन, जिसके कारण जो बाइल डक्ट होती है, क्या होती है, बाइल डक्ट, इसके अंदर क्या हो जाता है, स्टोन का फॉर्मेशन, और स्टोन का फॉर्मेशन होगा तो उसके अंदर क्या होगा, infection जनरेट होगा। क्या होगा, infection, तो क्या होगा, pancreatitis की कंडीशन दिखाई देगी। पांचवा दिखा, पांचवी बात करते हैं हम कोलियोथेलाइसिस। कोलियोथेलाइसिस इसमें क्या होता है, कोलियोथेलाइसिस में जो कोलो कोलियोथेलाइसिस होता है इसके अंदर क्या होता है, जो गाल ब्लेडर होता है, क्या होता है, गाल ब्लेडर, उसमें क्या हो जाता है, infection हो जाता है। इसके अंतर्गत क्या हो जाए, infection हो जाए किसके अंदर, गाल ब्लेडर, गाल ब्लेडर के अंतर्गत। अब बात करते हैं हेरिडिटी। क्या हेरिडिटी, कौन सा हेरिडिटी, जिसके भी मतलब कोई भी जेनेटिक प्रॉब्लम हो, जैसे कि किसी के जन्मजात हो तो उससे भी कौन सी कंडीशन हो सकती है, pancreatitis की कंडीशन हो सकती है। और क्या है, infection ऑफ pancreas, मतलब pancreas में किसी भी प्रकार का infection हो जाए तो उससे भी क्या होता है, pancreatitis होता है। ट्यूमर ऑफ pancreas, मतलब जो pancreas ग्लैंड होती है उसमें किसी ट्यूमर के क्या हो जाता है, फॉर्मेशन, तो उससे भी क्या हो जाता है, pancreatitis की कंडीशन दिखाई देती है। सर्टेन मेडिसिन, यदि हम कुछ मेडिसिन का क्या करते हैं, कंज्यूम करते हैं, तो उस कंडीशन में भी क्या होती है, pancreatitis कंडीशन दिखाई देती है।
या फिर पैनक्रियाटिक सर्जरी, मतलब अपनी पैनक्रियाटिक ग्लैंड होती है उसमें किसी प्रकार की सर्जरी हो, उसकी वजह से क्या हो सकता है, infection हो सकता है। Severe injury to abdomen area, जो एब्डोमेन एरिया होता है उसमें किसी प्रकार की क्या हो जाती है, सीवियर इंजरी, क्या हो जाती है, सीवियर इंजरी, तो उसकी वजह से हमें क्या दिखाई देगा, pancreatitis. ठीक है, यहाँ पे देख, अब बात करते हैं इसके क्लिनिकल मैनिफिकेशन, मतलब साइन सिम्टम की pancreatitis के साइन सिम्टम क्या है। तो फर्स्ट साइन सिम्टम है पेन एब्डोमेन, एब्डोमिनल पेन, मतलब पेन होता है वहाँ पर, कहाँ पर होता है, एब्डोमिनल पर, कहाँ पर, एब्डोमिनल पर, और एब्डोमिनल पर भी कहाँ पर, इन अपर लेफ्ट साइड, जो लेफ्ट साइड है उसमें क्या होगा, पेन हमको क्या होगा, पालपेट होगा, दिखाई देगा। और फीवर क्या होगा, फीवर, फीवर क्यों होगा, क्योंकि pancreas में क्या हुआ है, infection होगा है, infection के कारण वहाँ पे कौन सी कंडीशन जनरेट होगी, इन्फ्लामेशन, और ये क्या करेगा, इन्फ्लामेशन फीवर करेगा, किसको, पर्सन को। टेंडरनेस क्या होगा, टेंडरनेस, टेंडरनेस का होता है कड़कपन, मतलब जिस साइड pancreas ग्लैंड उपस्थित होती है, pancreas होता है, उस तरफ क्या होगा, कड़कपन महसूस होगा, क्या होगा, कड़कपन पेशेंट को, ठीक है। और जॉन्डिस, जॉन्डिस की प्रॉब्लम भी क्या होगी, हमको अराइज होगी, क्या होगी, जॉन्डिस की प्रॉब्लम भी अराइज होगी। जॉन्डिस की प्रॉब्लम क्यों अराइज होगी, क्योंकि जो बाइलरी डक्ट होती है, क्या होती है, बाइलरी डक्ट, वह क्या कर नहीं पाती है, जो वो क्या करती है, बाइल जो उसके क्या करती है, सीक्रेशन, बाइल जो उसका सीक्रेशन करती है, तो उसके कारण क्या होगा, जो पैनक्रियाटिक डक्ट में क्या नहीं होगा, बाइल जूस का सीक्रेशन नहीं होगा, ऑब्स्ट्रक्शन, ऑब्स्ट्रक्शन हो जाएगा, जिससे कारण जो बाइल जूस है वो क्या, जिसमें बिलीरुबिन की क्या होती है, अत्यधिक मात्रा होती है, बिलीरुबिन क्या हो जाएगा, इकट्ठा हो जाएगा, और उस कंडीशन में क्या दिखाई देगा, जॉन्डिस, क्या दिखाई देगा, जॉन्डिस। ये तो हमने पढ़ ही लिया था low grade fever and nausea and vomiting भी कंडीशन हमको दिखाई देगी। और weight loss, weight loss क्यों दिखाई देगा, जो कि digestive enzyme है, मतलब जो digestive enzyme है वो पैनक्रियाटिक एंजाइम होते हैं, वो क्या करते हैं, डाइजेशन में, डाइजेशन में क्या करते हैं, हेल्प कर देते हैं। यदि पैनक्रियाटिक एंजाइम ही क्या नहीं होंगे, सीक्रेट नहीं होंगे, तो उससे क्या होगा, डाइजेशन क्या होगा, एबनॉर्मल हो जाएगा, और उससे क्या होगा, weight loss होगा, ठीक है। एंड पुअर डाइजेशन, और कौन सी घट, कौन सी कंडीशन दिखाई देगी, पुअर डाइजेशन की, ठीक है। और क्या है, diabetic mellitus, कौन सा, diabetes mellitus. अब diabetes mellitus की कंडीशन क्यों दिखाई देगी, जो पैनक्रियाटिक डक्ट है, कौन सी, पैनक्रियाटिक डक्ट, वो कौन से हार्मोन सीक्रेट करती है, ग्लूकागॉन और इंसुलिन। अब इसमें जो इंसुलिन हार्मोन है ये क्या करता है, ग्लूकोज की मात्रा को क्या करता है, कंट्रोल करके रखता है, क्या करता है, कंट्रोल। यदि जब इंसुलिन हार्मोन ही सीक्रेट नहीं होगा, क्योंकि पैनक्रियाटिक डक्ट में क्या उपस्थित है, infection, जिसकी वजह से इंसुलिन हार्मोन क्या नहीं हो रहा, प्रॉपर मात्रा में सीक्रेट नहीं हो रहा, तो ग्लूकोज की मात्रा क्या हो जाएगी, फ्लूइड के अंदर, ब्लड के अंदर बढ़ जाएगी, जिससे कौन सी कंडीशन दिखाई देगी अपन को, diabetes mellitus.
और एक और है फैटुलेंस। कौन सी? फैटुलेंस। फैटुलेंस होता है कि गैस फॉर्मेशन, क्या होगा? गैस फॉर्मेशन होगा। और एब्डोमिनल क्राम्प, वो जो एब्डोमेन होता है उसमें क्या होंगे? क्राम्प दिखाई देंगे। एक्यूट रीनल फेलियर, और कभी-कभी हमें क्या भी दिखाई दे सकता है? एक्यूट रीनल फेलियर की कंडीशन भी क्या होती है? दिखाई देती है, या फिर साइन सिम्टम दिखाई देते हैं। अब बात करते हैं पैथोफिजियोलॉजी। क्या पैथोफिजियोलॉजी? कि जो डायबिटिक जो pancreatitis है वह हमें कैसे कंडीशन कैसे अराइज होती है। ड्यू टू इटोलॉजी फैक्टर, कोई भी इटोलॉजी फैक्टर, जैसे कि हम बात करते हैं वायरस infection, तो ड्यू टू इटोलॉजी फैक्टर, तो जब कोई भी वायरस बॉडी के अंदर क्या करेगा, इंसर्ट करेगा किसके, ब्लड के थ्रू, ठीक है। तो फर्स्ट में क्या करेगा, blockage of pancreatic duct and passage of enzyme secretion. जब बॉडी के अंदर कोई भी वायरल infection क्या किया, इंटर किया, तो वह कहाँ पे गया, पैनक्रियाटिक डक्ट के पास। तो पैनक्रियाटिक डक्ट के पास जाकर उसने क्या किया, जो पैनक्रियाटिक डक्ट है उसको क्या कर दिया, ब्लॉकेज कर दिया, जिसकी वजह से जो भी एंजाइम सीक्रेशन हो रहे हैं वो क्या होंगे, पासेज नहीं हो पाएंगे या फिर बहुत कम मात्रा में सीक्रेट होंगे। उसके बाद abnormal condition of pancreatic enzyme, इससे क्या होगा, जो पैनक्रियाटिक एंजाइम होते हैं वो सीक्रेशन होते हैं, वो क्या होगा, एबनॉर्मल कंडीशन, उसकी क्या होगी, abnormal condition and passage distribute. मतलब जो पैनक्रियाटिक एंजाइम है वो सीक्रेट तो होंगे, लेकिन उसकी जो पासेज हो रहे हैं वो मतलब पास हो रहे हैं, उसमें क्या हो जाएगा, डिस्टर्बेंस हो जाएगा। क्या हो जाएगा, डिस्टर्बेंस, जिसकी वजह से these enzyme, जो, जो एंजाइम है ये क्या कर देंगे, जो पैनक्रियाटिक डक्ट या फिर पैनक्रियाटिक सेल है उसको क्या कर देंगे, डिस्ट्रॉय कर देंगे। क्या कर देंगे, डिस्ट्रॉय। क्या कर देंगे, डिस्ट्रॉय। मतलब these enzyme में डिस्ट्रॉय द pancreatic cells, जो एंजाइम होते हैं वो पैनक्रियाटिक सेल्स को क्या कर देंगे, डिस्ट्रॉय कर देंगे। और इन्फ्लामेशन की कंडीशन क्या होगी, अकर होगी। कौन सी कंडीशन अकर होगी, इन्फ्लामेशन, अर्थात पैनक्रियाटिक डक्ट में क्या हो जाएगा, इन्फ्लामेशन, जिससे हमें क्या दिखाई देगा, pancreatitis. क्या दिखाई देगा, pancreatitis. तो ये तो इसकी pathology की बात हुई। अब बात करते हैं diagnosis. क्या diagnosis, कि pancreatitis कंडीशन में हम पेशेंट का क्या-क्या diagnosis करते हैं। फर्स्ट में तो हम करते हैं हिस्ट्री कलेक्शन। पेशेंट की पास्ट प्रेजेंट हिस्ट्री है उसको क्या करते हैं, कलेक्ट करते हैं। फिर उसका फिजिकल एग्जामिनेशन करेंगे। फिर उसका डब्ल्यू सी बी सी, मतलब जो ब्लड में काउंट करेंगे तो उसमें डब्ल्यू बी सी लेवल होगा वो क्या होगा, इंक्रीज होगा। क्या होगा, इंक्रीज, क्योंकि pancreatitis के अंतर्गत infection हो रहा है तो infection की कंडीशन में जो डब्ल्यू बी सी का काउंट होगा वो क्या हमको इंक्रीज दिखाई देगा, ठीक है।
और क्या करेंगे, pancreas फंक्शन टेस्ट मतलब पी एफ टी, जो pancreas फंक्शन टेस्ट भी क्या करेंगे हम, डिटेक्ट करेंगे पेशेंट का। बिलीरुबिन इन सीमन, और जो बिलीरुबिन लेवल है, क्या बिलीरुबिन लेवल, वो भी क्या करेंगे, जांचेंगे या फिर टेस्ट करेंगे। अगर इसमें क्या होगा, जो बिलीरुबिन लेवल है वो क्या होगा, इंक्रीज होगा, क्या होगा, इंक्रीज होगा, ठीक है। अल्ट्रासोनोग्राफी करेंगे, ए एस टी व ए एफ टी, जो ए एस टी व ए एफ टी है ये कौन किसके अंतर्गत आते हैं, pancreas फंक्शन टेस्ट, ये भी क्या करेंगे हम, टेस्ट करेंगे। diagnosis की बात हो गई, अब बात करते हैं इसके मैनेजमेंट पर, ठीक है। तो मैनेजमेंट पे भी हम बात करते हैं, कौन सा मैनेजमेंट, मेडिकल मैनेजमेंट, कौन सा मेडिकल मैनेजमेंट। तो मेडिकल मैनेजमेंट के अंतर्गत फर्स्ट बात करते हैं न्यूट्रिएंट फ्लूइड इंटेक। इसके अंतर्गत क्या करते हैं, जो पेशेंट है pancreatitis से ग्रसित, उसको क्या करेंगे, प्रॉपर मात्रा में क्या करेंगे, न्यूट्रिएंट्स सबस्टांस क्या करेंगे, प्रोवाइड करेंगे। और जो भी न्यूट्रिएंट्स सबस्टांस प्रोवाइड कर रहे हैं वो कौन से रूट विधि द्वारा, आईवी या फिर नेसोगैस्ट्रिक रूट या फिर सक्शनिंग विधि द्वारा क्या करेंगे, पेशेंट को देंगे, ठीक है। इसके अंतर्गत जैसे nutrient fluid should be given by IV route, जो न्यूट्रिएंट फ्लूइड देंगे वो किस विधि द्वारा देंगे, आईवी रूट विधि द्वारा, एंड नेसोगैस्ट्रिक रूट और नेसोगैस्ट्रिक रूट के द्वारा। दूसरी क्या, एंटीबायोटिक, कौन सी, एंटीबायोटिक मेडिकेशन। जो एंटीबायोटिक मेडिकेशन होती है वो क्या करती है, तो प्रिवेंट इन pancreas infection, जो pancreas में infection होता है उसको क्या करती है, प्रिवेंट करती है या फिर कम करती है। एग्जाम्पल सिप्रा सेप्टेरोजोन, कौन सा, सेप्टेरोजोन। दूसरी एक कौन सी है, एनाल्जेसिक। जो एनाल्जेसिक होती है, एनाल्जेसिक का यूज हम क्या करते हैं, जो भी कोई पेन कंडीशन है, बॉडी के अंदर पेन है, उसको क्या करेंगे, डिक्रीज करने के लिए या फिर उसमें रिलीव करने के लिए किसका उपयोग करते हैं, analgesic medication. Use to relieve treat pain, मतलब इसका उपयोग कब करते हैं, पेन की कंडीशन को ट्रीट करने के लिए। डाइक्लोफेनिक एंड ट्रामाडोल, ठीक है। और इसमें कौन सी मेडिसिन का उपयोग कर सकते हैं, एच टू रिसेप्टर एंटागोनिस्ट, ठीक है, कौन सी, एच टू रिसेप्टर एंटागोनिस्ट, ठीक है। इंसुलिन हार्मोनल टाइप, जो इंसुलिन हार्मोन टाइप जो क्या इसमें क्या करेंगे हम, बाह्य मतलब बाहरी, बाहरी रूप से क्या करेंगे, इंसुलिन की क्या करेंगे, सीक्रेशन करेंगे, इंसुलिन के क्या करेंगे, पेशेंट को इंसुलिन की थेरेपी देंगे, मतलब इंसुलिन के आजकल इंजेक्शन उपस्थित होते हैं, उनका क्या करेंगे, पेशेंट को इंटेक करेंगे, जिससे क्या होगा, बॉडी के अंदर जो ग्लूकोज की मात्रा बढ़ी है, ब्लड के अंदर जो ग्लूकोज की मात्रा बढ़ी है वो क्या होगी, कंट्रोल होगी और मेंटेन ग्लूकोज लेवल, जो ग्लूकोज का लेवल है वो क्या हो जाएगा, मेंटेन। इस ये तो हो गया हमारा मेडिकल मैनेजमेंट। अब बात करते हैं हम सर्जिकल मैनेजमेंट। सर्जिकल मैनेजमेंट भी दो प्रकार का होता है, एक तो होता है एंडोस्कोपिक सर्जरी और दूसरा होता है पेनक्रिएटोमी। कौन सा, पेनक्रिएटोमी, ठीक है। जो एंडोस्कोपिक सर्जरी होती है it is most important important surgery management, ये है बहुत इंपॉर्टेंट सर्जरी मैनेजमेंट होता है, in which A balloon is insert with tube. इसके अंतर्गत जो एक बैलून होता है, बैलून, उसको क्या करते हैं, जो ट्यूब होती है उसको अंतर्गत क्या कर देंगे, इंसर्ट कर देंगे इनटू द pancreatic duct. किसके अंतर्गत, पेनक्रियाटिक डक्ट के अंतर्गत। This tube to dilate the blockage pancreatic duct. और जो यह ट्यूब होती है ना, जो पेनक्रियाटिक डक्ट के अंदर जो ब्लॉकेज हो रहे हैं, क्या हो रहे हैं, ब्लॉकेज, जैसे कि ये क्या है, पेनक्रियाटिक डक्ट, ठीक है। तो इस एंडोस्कोपी के अंतर्गत क्या करते हैं, ये एक ट्यूब, ट्यूब के साथ ये क्या हो गया, बैलून, ठीक है, क्या है, बैलून, इसको क्या कर देंगे, इंसर्ट कर देंगे। और ये जो ब्लॉकेज दिखाई दे रहे हैं किसके अंतर्गत, पेनक्रियाटिक डक्ट के अंदर जो ब्लॉकेज दिखाई दे रहे हैं, ये जब इसके अंदर इंसर्ट कर देंगे तो डॉक्टर क्या करता है, इसको क्या करेगा, क्या कर देगा, डायलेट कर देगा। क्या कर देगा, डायलेट, जिससे बैलून क्या हो जाएगा, इसकी साइज बढ़ जाएगी। और जो जो भी इसके अंतर्गत ब्लॉकेज दिखाई दे रहा है ये क्या हो जाएगा, डायलेट हो जाएगा, या फिर स्पेस क्या हो जाएगा, भर जाएगा, जिससे जो ऑब्स्ट्रक्शन हो रहा है वो क्या हो जाएगा, हट जाएगा, या फिर इंक्रीज या फिर मतलब डिक्रीज हो जाएगा। तो ये कौन सी विधि हो गई, एंडोस्कोपिक सर्जरी, ठीक है। अब बात करते हैं पेनक्रिएटोमी। इसमें अंतर क्या क्या करते हैं, in which produce the complete remove of inflamed pancreas. इसमें क्या करते हैं, जो भी pancreas में जो इन्फ्लामेशन हो रहा है या फिर किसी भी भाग में इन्फ्लामेशन हो रहा है या फिर कम्प्लीटली pancreas में इन्फ्लामेशन हो रहा है, तो इस प्रोसीजर के अंतर्गत क्या करते हैं, जो pancreas होता है उसको कम्प्लीटली क्या कर देते हैं, रिमूव कर देते हैं। क्या कर देते हैं, रिमूव, कम्प्लीटली रिमूव pancreas को, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे आपका pancreatitis कंप्लीट होता है। तो जिसने भी हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर दें। Thank you.